बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम my to family and welcome back to my channel. तो जी कैसे हो आप लोग? उम्मीद है कि ठीक ठाक होंगे सभी और आप लोगों की दुआ की वजह से अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो ये है Fryday वाला क्लिप और Fryday इफ्तारी की तैयारी चल रही थी, तो तब से मैंने ब्लॉग बनाना स्टार्ट की और वैसे बनाने लगी थी पास्ता और देसी टाइप पास्ता बन रही थी। आ, वैसे तो पास्ता नूडल्स मैं बना लेती हूँ बट वसी को जो टेस्ट चाहिए होती है वो नहीं आती है। कभी भी मैं बहुत कोशिश करती हूँ बट वो वाला टेस्ट कभी मैं नहीं ला पाती हूँ। तो इसी वजह से यही अच्छी है कि अपने टेस्ट के अनुसार बना लो खुद ही। <laughs> क्योंकि मेहनत से बनाते हम तो तब वो वाला टेस्ट ना आए, पसंद आए तो थोड़ी दिल दुख जाती है। <laughs> मेरे साथ तो ऐसा होते हैं, आप लोग के साथ भी ऐसा होते हैं क्या? सो गाइस और भी जो जो चीज़ मैं बनाती हूँ वो सब वो तो मेरी बच्ची को बहुत पसंद आती है, ऐसा भी नहीं है। सो गाइस एक एक इंसान के हाथ एक एक टेस्ट होती है चीज़ की, वही चीज़ आप बनाओ, वही रेसिपी आप फॉलो करो ना तो वो वाला टेस्ट नहीं आती है। जैसे मेरी अम्मी के हाथ में ना बहुत कुछ चीज़ ना इतना अच्छी लगती है, वही चीज़ मैं बनाती हूँ तो वो वाला टेस्ट मैं नहीं ला पाती हूँ।
खैर एनीवेज अभी तो माशाल्लाह बहुत कुछ सीख गई हूँ और अभी सीखना भी इतना टफ नहीं है क्योंकि इंटरनेट का ज़माना है और आ, हर चीज़ आप फॉलो कर सकते हो, जो भी आपको दिल चाहे आप देख लो और बना लो फटाफट से। बहुत इजी हो गई है हमारे लिए। और शुरू में होती थी कि एक रेसिपी के लिए इंसान तड़पते और तब बुक्स देख देख के नॉलेज लेती, सीखती। और एक चैनल आती थी ज़ी बांग्ला, उसमें वीक में एक दिन कुकिंग दिखाते थे, तो तब वो चैनल में वो चैनल पे मैं रेसिपी फॉलो करती थी, तो तब भी सीखी थी बहुत कुछ। तो ऐसे इंसान सीख जाते हैं, ऐसी भी नहीं है। और अभी तो फ़ोन पे भी किसी से सीख सकते हैं, तो इजी हो गई है बहुत कुछ चीज़ हमारे लिए। तो सहरी में वैसे ली थी स्मूदी, मैं तो चाय एंड बिस्किट ही लेती हूँ और ज़्यादा से ज़्यादा दो खजूर। और स्नोई देखे कैसे सहरी में भी ये उठ जाती है। और जब इफ्तार की टाइम थी तो तब ये सोई थी, तो मैं इसके लिए पास्ता रख दी थी। वैसे तो मैदे की चीज़ ना इसके स्टमक पे सूट नहीं करती है, बट इसको पसंद है तो एक आधी मैं दे भी देती हूँ।
तो ये ना नींद में होती है और उठने की कोशिश करती है तो इतना बड़ा चंक्स तो ये खा नहीं पाती है तो मैं छोटू छोटू साइज़ से बाइट देती हूँ तोड़ के तो ये इसके लिए इजी होती है। तो ये हो गई एक साल की माशाअल्लाह से और इसकी बर्थडे मनाएँगे रमज़ान के बाद इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। तो सोच रही हूँ कहीं बाहर जाके मनाएँगे, घर पे तो होती ही है, बनाते हैं बहुत कुछ और कभी कभी दिल भी चाहते हैं बाहर जाने को तो उसे भी अच्छे लगे, अच्छी लगेगी और हमें भी। तो नेक्स्ट डे पर मैं मशीन लगाई थी और कपड़ा बहुत सारा जम गए थे। तो ऐसे ही वीक में एक बार मशीन लगा लेते हैं और कपड़ा वॉश कर लेते हैं। तो ये Saturday वाला क्लिप है और फिर और कुछ नहीं शूट की फिर इफ्तार के टाइम बनाई थी समोसा और जो फ्रूट्स रहती है वही शरबत अलग अलग सी बनती रहती है। तो फिर चाय के साथ हम समोसा लिए थे। नमाज़ के बाद ही ये लेते हैं। पहले शरबत, फ्रूट्स ये सब खा लेते हैं। सो गाइज़ मेरी बेटी ने लगाई थी नेल पेंट जो ईद के लिए ली थी, उसमें से एक और बहुत प्यारा कलर है, ब्लू कलर। तो मैं बोल रही थी कि दिखाओ मेरी यूट्यूब फैमिली को, बोल रहे थे कि इसमें दिखाने वाली क्या बात है। तो हम blogger है, हर चीज़ शेयर ना करूँ तो किस चीज़ को लेके ब्लॉग बनाऊँ ये तो बताए, है ना। सो आप लोग ऐसा शेयर करना मुझे बहुत अच्छी लगती है। तो दो दिन की क्लिप मैंने आप लोग के साथ शेयर की Fryday एंड Saturday की। होप करती हूँ अच्छी लगी होंगे, अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को फॉलो करें और बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी किया करें जिन लोग मेरे चैनल पर नए हो। और हाँ, प्यारा प्यारा सा कमेंट छोड़ना मत भूलिएगा ताकि मुझे अच्छी लगे। सो फिर मिलते हैं नेक्स्ट कोई ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए रखिएगा आप अपना खूब सारा ख्याल, तो हमें ज़रूर याद रखिएगा। बाय बाय, अल्लाह हाफिज़, thank you for watching.